नमस्कार, Desh Ki Baat में आप सभी का अभिनंदन वंदन। इस वक्त देश में सब तरफ जाति की ही चर्चा है, जाति की ही, जाति पर ही हंगामा है, जाति पर ही कोहराम है। सब कुछ जाति में हो रहा है, जाति में। ऐसा लग रहा है कि मंडल पार्ट टू जैसा कोई दौर आ गया है, जैसे नब्बे के दशक में मंडल का था। और <clears throat> सुप्रीम कोर्ट से जो निर्णय आया अनुसूचित जाति और जनजाति के आरक्षण में उपवर्गीकरण के को लेकर, उसने इस जाति के हंगामे को और ज्यादा हवा दे दी। और इसी के बीच में जाति का हंगामा पहुंच गया लोकसभा के भीतर। और वहां से <clears throat> जब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बोलने खड़े हुए अनुराग ठाकुर, और उन्होंने बिना किसी का नाम लिए ये कह दिया कि जिनकी जात का पता नहीं वो जातिगत जनगणना की बात कर रहे हैं। इस पर हंगामा हो गया। राहुल जी ने कहा कि ये मुझे गाली दी गई है। अनुराग ठाकुर के बयान में किसी का नाम नहीं है, किसी व्यक्ति विशेष का उल्लेख नहीं। उन्होंने कहा जिनकी जात का पता नहीं वो जनगणना, जातिगत जनगणना की बात कर रहे हैं। और फिर पूरे विपक्ष ने उसको ये इशू बना दिया कि राहुल गांधी को इंसल्ट किया गया, राहुल गांधी को गाली दी गई। कुछ जो कुछ लोगों से पूछा हमने भी कि भाई गाली कौन सी दी गई, तो बोले नहीं यही गाली है कि जिनकी जात का पता नहीं वो जातिगत जनगणना की बात करें, बोले यही गाली मानते हैं हम लोग इसी को। अब इससे कोहराम मच गया। राहुल जी ने तत्काल प्रभाव से अपना भाव मुद्रा बदली और उन्होंने कहा मुझे चाहे जितनी भी गाली दो, लेकिन मैं दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए, आदिवासियों के लिए, वनवासियों के लिए लड़ता रहूंगा और जो भी इनके लिए लड़ता है उसको गाली मिलती है। और बोले मुझे माफी भी नहीं चाहिए ना, गाली इज ओके. लेकिन अखिलेश जी उखड़ गए। akhilesh yadav जी बोले भाई तुम कैसे पूछ सकते हो जात, तुम जात कैसे पूछोगे? अब राहुल गांधी और akhilesh yadav की इन दिनों बॉन्डिंग बहुत अच्छी चल रही है। वो जो था ना दो हज़ार सत्रह में जो गठबंधन हुआ था, यूपी के दो लड़के जिसमें नारा बना था, वो अब असली में लग रहा है कि यूपी के दो लड़के बिल्कुल हाथ में हाथ, साथ साथ। तो उस बॉन्डिंग के तहत akhilesh yadav ने कमान संभाली rahulgandhi के उसमें समर्थन में कहिए, rahulgandhi को <clears throat> बैक करने के लिए कहिए, वहां से खड़े हो गए अखिलेश बाबू। अब पूरे देश में कांग्रेस ने इसको मुद्दा बना दिया कि rahulgandhi का अपमान किया गया। अपमान किया गया नहीं किया गया, ये विषय एक अलग चर्चा हो जाती है, लेकिन मूल स्वर क्या है? मूल स्वर है कि जब देश में सब तरफ जाति का शोर है और राहुल जी मतलब दिन में अगर पांच पब्लिक प्लेटफॉर्म्स पर मिलते हैं लोगों से या कुछ अपना लिखते हैं, ट्वीट करते हैं, तो उसमें तीन में तो वो जातिगत जनगणना की बात करते हैं। वो जनता के बीच भी जाते हैं तो अधिकांश लोगों से पूछते भाई तुम्हारी जात क्या है, पत्रकारों से भी पूछते हैं, अखिलेश जी भी पत्रकारों से पूछते ना ना नाम नहीं केवल जात बताओ। किसी ने कहा मान लीजिए भुवनेश्वर, बोलो भुवनेश्वर क्या होता, आगे बोलो, अच्छा बाप का नाम बताओ ताकि जात पता लगे। किसी ने कहते भुवनेश्वर मिश्रा, तो बोले हाँ मिश्रा जी हो, भाजपा वाले हो। तो इसका मतलब है कि जाति खोजो अभियान में सब लगे हो, सबको जाति का अन्वेषण करना है, जाति की खोज करनी है। आप करो तो सही, और कोई अनुराग ठाकुर ने पूछ, उनसे जात पूछी नहीं, लेकिन मैं कह रहा हूं मान लीजिए कोई पूछे नेता की जात, तो इसमें हैरानी की कौन सी बात है, नाराजगी की कौन सी बात है? आप जब जमाने भर की जात पूछ रहे हैं, क्या आप सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जात पूछ रहे हैं, आप सेना में जात पूछ रहे हैं जहां का नहीं पूछी जानी चाहिए, आप भारत की नौकरशाही में जात पूछ रहे हो, आप बजट बनाने वालों में जात पूछ रहे हो, फोटो लाते बोले देखो इसमें कितना पिछड़ा, कितना दलित, कितना पसमानदा, कितना मुसलमान, कितना ब्राह्मण, क्या है बताओ। तो जब आप यत्र तत्र सर्वत्र समाना वाले भाव से जाति का ध्वज लेके चल रहे हैं आगे, तो आपसे तो उम्मीद देश को ये हो है कि आप अपनी जाति का सार्वजनिक हलफनामा खुद ही दे देते। अब तक कई राउंड दे दिए, दे देना चाहिए था। नहीं भाई, हम किसी विषय को आंदोलन बनाने के लिए निकल पड़े तो उस विषय में हमारे पर जो प्रश्न खड़ा होता है वो तो हम पहले पब्लिक में सही कर दें। राहुल जी को इस तरह के किसी भी संकट का सामना नहीं करना पड़ता अगर आधिकारिक तौर पर वो अपनी जाति का ऐलान करते थे।
कि भाई ये है, मातृ पक्ष से चलेगा, पितृ पक्ष से चले, पिता की तरफ से चलेगा, नाना की तरफ से चलेगा, दादी की तरफ से चलेगा, कहां से चलेगा उसका वो दे दे। दादी के पिताजी से चलेगा, उनके पिताजी से चलेगा, कहीं से तो एक आपको फैमिली ट्री बनानी पड़ेगी। नहीं, जाति के लिए एक फैमिली ट्री तो आपको चाहिए, इधर वाली ले लो चाहे उधर वाली, लेकिन भारत में इधर वाली चलती, इधर वाली में मतलब भारत में जाति पिता के पक्ष से निर्धारण है उसका लोक जीवन में। तो राहुल जी को इस बात का बता देना चाहिए। हो सकता है वो जाति वाले फ्रेम में आए नहीं, ये भी है, कुछ विद्वान ऐसा भी कहते हैं। अगर वैसे वंशावली बनेगी तो राहुल गांधी और उनके पिताजी राजीव गांधी और राजीव गांधी के पिताजी फिरोज गांधी, फिरोज गांधी बाय बर्थ पारसी थे। अब पारसी में जाति होती है कि नहीं होती ये पता नहीं, सामान्यतः नहीं होती, ऐसा ही भारत में तो यही इंप्रेशन है और सब लोग कहते भी कि केवल हिंदू धर्म में जाती है, बाकी कहीं नहीं, तो ठीक है, तो फिर वो एग्जाम्प्ट हो जाएंगे राहुल जी? नहीं, अगर वहां से आप फिरोज गांधी से जोड़ेंगे, वो टाइटल कुछ भी लिख लें अपने नाम का, गांधी तो कोई जाति नहीं, टाइटल आप कुछ भी रख लीजिए, महात्मा गांधी के नाम पर आपने रख लिया, ठीक है, लेकिन फिरोज गांधी और उनका परिवार घोषित तौर मतलब स्थापित तौर पर पारसी संप्रदाय का था, है, तो वहां से ही अगर फिरोज गांधी, फिर राजीव गांधी, फिर राहुल गांधी, तो मामला दूसरा बन जाएगा। और नेहरू जी से चलें तो भी एक दिक्कत आती है कि नेहरू जी, फिर इंदिरा जी, फिर राजीव गांधी, लेकिन फिर इधर सोनिया जी भी हैं। तो जाति को लेके इस तरह का ऊहापोह की स्थिति राजनेता के संदर्भ में नहीं रहनी चाहिए। और वो भी वो राजनेता जिसने अपने राजनीतिक जीवन के इस चरण में सबसे बड़ा मुद्दा जाति ही बना दी। बोलना हमको ये जानना है कितने मुख्यमंत्री ओबीसी हैं, हमको ये जानना है कितने अधिकारी दलित हैं, हमको ये जानना है कि सेना में कितने ओबीसी हैं, दलित कितने हैं, सुप्रीम कोर्ट में कितने, बताइए।
जो जिन लोगों को राहुल गांधी की जाति पूछे जाने पर नाराजगी थी, वो इन आजकल सुप्रीम कोर्ट के उन सात जजों के की वंशावली सार्वजनिक कर रहे हैं कि इसमें ब्राह्मण कौन है, बनिया कौन है, कायस्थ कौन है, ठाकुर कौन है, क्या? और बोले साथ में एक दलित है केवल। वो सुप्रीम कोर्ट के जजेज का पंचनामा कर रहे हैं भाई। सुप्रीम कोर्ट में रिजर्वेशन लागू नहीं है, वहां का पंचनामा हो रहा है और कह रहे हैं कि ये फैसला ठीक कैसे देंगे जब इसमें कोई रिजर्वेशन ही नहीं है। बताइए, मतलब तो वो जब उस सीमा तक आप जाते हो कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के भी जन्म पत्री सार्वजनिक करते हो कि कौन सी जात के हैं, फिर तो ये स्थिति आ जाएगी कि थोड़े दिन बाद जजों से पूछा जाएगा भैया कौन जात हो, हमारा मुकदमा तुम सुनो कि नहीं सुनो, पहले हम तब बताएंगे, पहले बताओ तुम्हारी जात कौन सी है, हम अपनी जात वाले को सुनवाएंगे, मुकदमा में जाएंगे। ये स्थिति बन सकती है। वकील भी हो सकता है आगे चल के फिर ये स्थिति पैदा कर दें कि ना भाई हम फलानी जात के हैं, हमें फलानी जात का इज्जत चाहिए। ये स्थितियां उस तरफ जा रही हैं क्या? और पूरी कांग्रेस इस बात से नाराज कि राहुल गांधी का अपमान कर दिया। क्या राहुल गांधी को कोई विशेषाधिकार हासिल है कि वो जो सवाल सबसे कर सकते हैं वो सवाल उनसे कोई नहीं कर सकता? एक छोटा सा प्रसंग याद आता है, कोई कुछ किसी धर्म उसमें धरने प्रदर्शन में राहुल जी को थाने गए थे, कुछ कुछ इस टाइप का कोई दृश्य रहा था। तो उत्तर प्रदेश कांग्रेस के बड़े नेता हैं प्रमोद तिवारी, पुराने नेता हैं, बड़े नेता हैं। उनकी बिटिया आराधना अब वहाँ कांग्रेस विधानमंडल दल की नेता है उत्तर प्रदेश में। तो तिवारी जी ने कहा, प्रमोद जी ने, कि भाई समझ ही नहीं आ रहा सरकार को, ये राहुल गांधी है, गांधी परिवार है, इनके साथ क्या सामान्य कानून चलेगा जो सब पर लागू होता है? इनके लिए अलग कानून होना चाहिए। बताइए, बाबा रे बाबा, कांग्रेस के नेताओं ने गांधी परिवार के लिए अलग कानून की ही मांग कर दी। भारतीय दंड संहिता एक अलग बने गांधी परिवार के लिए। एक फिर हो सकता कल कोई आ जाए वो कहे कि एक संविधान भी इनके लिए अलहदा बनाओ, बाकी देश भर के लिए अलहदा, क्योंकि विशिष्ट है। क्या इसलिए नाराजगी है? राहुल जी ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जात और गोत्र सड़क पर माइक से, मंच पर माइक से कई बार बताया और यह भी कहा कि ये नकली ओबीसी हैं नरेंद्र मोदी।
आप प्रधानमंत्री की जाति का पोस्टमार्टम कर रहे हैं मंच से, माइक से, जगह जगह, और कोई आपकी जात पूछने की गुस्ताखी कर दे तो आप नाराज हो जाएंगे। ये ये भाव ठीक नहीं लोकतंत्र में। और जात छुपती भी नहीं। जात पर कंफ्यूजन रहेगा तो सियासत में नुकसान रहेगा, जान लीजिए। हाँ? ना इधर वाले जुड़ पाते हैं ना उधर वाले जुड़ पाते हैं, वो कोई कुछ समझता कोई कुछ। इसलिए समझदार नेता वही जो अपनी जाति पर किसी भी तरह का धुंध नहीं लगने दे। शीशा, जात का शीशा बिल्कुल साफ रखिए जिसमें आर पार दिखाई दे चेहरा, उसमें धुंध मत रखिए। कांग्रेस को भी चाहिए कि वो अपने सबसे, इस सबसे बड़े चेहरे को, की जात को लेकर जो संशय है, जो नाना प्रकार की धारणाएं हैं, उनको देश के सामने खंडित करे और एक सत्य स्थापित करे कि भाई राहुल गांधी इस धर्म के हैं, इस जाति के हैं, इस व्यवस्था के हैं, बात खत्म हो जाएगी और वो उस बात पर टिके। नाराज होने से बात नहीं बनती लोकतंत्र में। लोकतंत्र में लोक के भीतर से जो प्रश्न उठता है उसका उत्तर देने से ही बात बनती है, तुनक जाने से, नाराज होने से बात नहीं बनती। धन्यवाद।